नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teaching Wallah पर। मेरा नाम कमलदीप सिंह है। एक बार फिर हम आपके सामने हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास लेकर, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लेकर। देखो, सभी लोग जानते हैं कि यूपी की जो टीचिंग वैकेंसी है वो सबसे ज्यादा डिलेड चल रही है, क्योंकि बहुत साल हो गए, तीन चार साल हो गए हैं, वैकेंसी हमें नहीं देखने के लिए मिली है। चाहे वो प्राइमरी के लिए हो, चाहे वो अपर प्राइमरी के लिए हो, चाहे टीजीटी हो, चाहे पीजीटी हो, कोई भी वैकेंसी अभी तक हमें नहीं देखने के लिए मिली है। लेकिन अभी थोड़ी आशा जताई जा रही है नए आयोग के बनने के बाद में कि जो टीचिंग वैकेंसीज हैं उत्तर प्रदेश में वो हमें देखने के लिए मिल सकती हैं। तो आइए इसी की रिलेटेड एक न्यूज मैं आप सभी को बताऊंगा आज के इस वीडियो में। तो न्यूज ये है कि अभी जो खबरों से पता लग रहा है, जो आयोग के द्वारा बार-बार आयोग पर जोर बनाया जा रहा है, दबाव बनाया जा रहा है कि भाई एग्जाम की नोटिफिकेशन के बारे में क्लैरिफिकेशन दीजिए, एग्जाम कब कंडक्ट कराएंगे उस चीज का क्लैरिफिकेशन दीजिएगा। और दबाव बनाना सही भी है, क्योंकि इतने साल हो गए हैं, एक छात्र की जो एज होती है वो एग्जाम में बैठने के लिए वो निकल चुकी है काफी लोगों की, फिर भी वैकेंसीज का वेट करते करते इतना टाइम हो गया है। तो खबर ये देखने के लिए मिली है, अभी पिछले कुछ दिनों में हमें ये सुनने में आया था कि उत्तर प्रदेश में जो शिक्षक और शिक्षार्थी का जो अनुपात है, छात्रों का और टीचर का जो अनुपात है वो बराबर है, इसलिए हम वैकेंसी नहीं निकाल रहे हैं। तो संसद के एक सत्र में आपका ये चीज बोली गई थी उत्तर प्रदेश के द्वारा, उत्तर प्रदेश में विभागों के द्वारा, ठीक है, कि भैया कि जो टीचर का और आपका स्टूडेंट का रेशियो है वो बराबर है, जिस वजह से हम वैकेंसीज नहीं निकाल रहे हैं। लेकिन अभी खबर के द्वारा क्या पता लगता है कि चुनाव के बाद में स्कूलों में ठीक होगा शिक्षकों का अनुपात। यानी कि इस खबर को मैं पूरा बताऊंगा आपको, क्योंकि इस बात में कितनी सच्चाई थी जब उन्होंने बोला था कि शिक्षकों का और टीचर का अनुपात समान है, इसलिए हम बच्चे टीचरों की भर्ती वहां पर नहीं कर रहे हैं। लेकिन सबको पता है, सब लोग, काफी लोग उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, मैं भी उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूं। उत्तर प्रदेश के स्कूलों की क्या हालत है गांव के, वो हमें पता है, ठीक है, कि भाई एक एक टीचर पूरे स्कूल को संभाल रहे हैं, ठीक है, दो दो टीचर पूरे स्कूल को संभाल रहे हैं, शिक्षक है ही नहीं वहां पे आपके, ठीक है। तो अभी उसी चीज को लेकर ये यहां पर एक खबर यहां पर प्रकाशित हुई है कि चुनाव के बाद में स्कूलों में ठीक होगा शिक्षकों का अनुपात। यानी कि चुनाव आचार संहिता समाप्त होने के तत्काल बाद राज्य सरकार प्राइमरी स्कूलों में शिक्षकों का अनुपात ठीक करेगी। इसके तहत सरप्लस शिक्षकों का जिले के अंदर ही समायोजन कर स्कूल में छात्र शिक्षक अनुपात को एक समान या बेहतर बनाया जाएगा। ठीक है, तो चुनाव के बाद ये बात करी जा रही है कि प्राइमरी लेवल पर जो टीचर स्टूडेंट का रेशियो है उसको कैसे आपका जो है समान किया जाए। जैसे कि अगर हम बात करते हैं कि एक स्टैंडर्ड रेशियो होता है कि इतने बच्चों पर एक टीचर होना चाहिए, ठीक है, उस रेशियो को स्कूल फॉलो नहीं कर रहे हैं, ठीक है, और जिसकी वजह से टीचर की कमी हमें हर स्कूल में देखने के लिए मिलती है। लगभग पिचासी प्रतिशत स्कूल ऐसे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर 85 परसेंट स्कूल ऐसे हैं जहाँ पर टीचर का और आपके स्टूडेंट का जो रेशियो है वो समान नहीं है, अकॉर्डिंग टू द स्टैंडर्ड नहीं है। पिछले करीब डेढ़ दशक से समायोजन नहीं होने की वजह से आपका जो है शिक्षकों के अनुपात में बड़ी असमानता आ गई है। हालत यह है कि शहर या शहरी क्षेत्रों में आसपास के विद्यालयों में सरप्लस शिक्षक तैनात हैं, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में स्कूल एकल या दो शिक्षकों के भरोसे चल रहे हैं। यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो एक या दो शिक्षक स्कूल में हैं जिनके भरोसे वो स्कूल चल रहे हैं, ठीक है। तो तैनाती के ये मानक होते हैं आपके। प्राइमरी स्कूलों में 30 बच्चों पर एक शिक्षक होना चाहिए, ठीक है। तो अगर हम प्राइमरी स्कूल की बात करें तो स्टूडेंट 30 होने चाहिए और एक टीचर उनके ऊपर होना चाहिए। 45 बच्चों पर दो शिक्षक आपके होने चाहिए, ठीक है। 45 अगर स्टूडेंट क्लास के अंदर हैं तो उनमें आपके दो टीचर आपके होने चाहिए और 60 स्टूडेंट अगर क्लास में है तो उन पर तीन टीचर आपके होने चाहिए। पिछहत्तर बच्चों पर चार शिक्षक और नब्बे बच्चों पर पांच शिक्षकों का मानक है, परंतु इस मानक के अनुसार पिचासी फीसदी स्कूल हैं तो शिक्षकों की तैनाती उनके अंदर नहीं है, ठीक है। तो इस टीचर के और स्टूडेंट के रेशियो को पूरा करने के लिए अभी आयोग की तरफ से जवाब आया है कि भैया इलेक्शंस के बाद में इस चीज पर जोर दिया जाएगा और सबसे पहले आपके जो एग्जामिनेशन है जो आपके प्राइमरी टीचर एग्जाम्स के लिए आपके होने वाले हैं लाइक सुपर टेट, तो सुपर टेट की वैकेंसी पर जोर दिया जाएगा और वहां से शिक्षकों के प्राइमरी लेवल पर भर्ती कराई जाएगी, असिस्टेंट टीचर की वैकेंसीज कराई जाएगी। तो उम्मीद है कि इलेक्शंस के बाद में आपको सुपर टेट की वैकेंसी देखने के लिए मिल सकती है आ, किसी भी वक्त। सबसे पहले आ, उत्तर प्रदेश का जो आयोग नया बनाया गया है, आ, शिक्षक विभाग जो बनाया गया है, उसमें आपका जो है यूपी टीजीटी का जो एग्जाम है सबसे पहले उस एग्जाम को कंडक्ट कराने की बात हो रही है, ठीक है। तो इसका फॉर्म आपने भर लिया था, ठीक है। अब इस फॉर्म को भरने के बाद एग्जाम नहीं कराया गया था, तो सबसे पहले ये एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, उसके बाद में सुपर टेट की वैकेंसी को निकाला जाएगा। यूपी टेट की वैकेंसी भी आपको इसी साल देखने के लिए मिल सकती है। तो ये इलेक्शंस के बाद में ये सारी चीजें आपको देखने के लिए मिलेंगी कहीं ना कहीं। तो आप सभी लोग जो है अपनी प्रिपरेशन को लगातार करते रहिएगा। एक मौका और बन सकता है इस साल आप सभी के लिए। आप वैकेंसी को अगर ध्यान से देखें तो काफी टाइम के बाद नए आयोग बनने के बाद उम्मीद फिर से एक बार जगी है कि आपकी जो वैकेंसीज हैं वो टाइम से कंडक्ट कराई जाएंगी, टाइम से भर्ती वहां पर कराई जाएगी। खासकर बहुत ज़्यादा प्रेशर इस, इस समय शिक्षा विभाग के ऊपर बनाया हुआ है और वो प्रेशर बहुत सही है। ऐसे ही प्रेशर हम लोग बनाते रहेंगे अपनी इन वीडियो के थ्रू, अपने इन एडिटोरियल के थ्रू और साथ में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की चीज़ों के थ्रू, ठीक है। न्यूज़पेपर वाले भी लगातार प्रेशर शिक्षा विभाग के ऊपर बनाए हैं ताकि शिक्षक भर्तियों को समय से निकाला जाए। आप लोग भी सपोर्ट करिएगा और इस मुहिम में हमारे साथ जुड़िएगा। तो जितने भी दोस्त हमारे साथ जुड़े हैं अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर लो, क्योंकि इस साल डेफिनेटली आपको चीजें देखने के लिए मिलेंगी। ठीक है, चलिएगा। तो आप अगर Teaching Wallah के साथ जुड़ के तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और किसी भी पेड कोर्सेज के थ्रू, टीचिंग कोर्सेज के थ्रू आप तैयारी हमारे साथ कर सकते हैं। तो ऑल द बेस्ट गाइस, जुड़े रहिए आप हमारे साथ में Teaching Wallah के साथ में अपनी प्रिपरेशन को बेटर करने के लिए। सो ऑल द बेस्ट, नमस्कार, थैंक यू, धन्यवाद।